गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पे smallickgscentre पे। आज हम लोग ncert का एक्सरसाइज 6.2 का प्रॉब्लम को देखेंगे। आपको पिछले क्लास में इसमें हम लोग पढ़ चुके थे 6.1 और पैरेलल लाइन का प्रॉपर्टीज़ को हम लोग पढ़ चुके हैं। सो फ्रेंड, अब हम लोग एक एक क्वेश्चन को सोल्यूशन को देखेंगे। जो पैरेलल लाइन का प्रॉपर्टीज़ था वही प्रॉपर्टीज़ के अनुसार से हम प्रॉब्लम का सोल्यूशन करेंगे। तो पहला क्वेश्चन क्या है फ्रेंड्स, इसको ज़रा ध्यान से देख लीजिए। पहला क्वेश्चन है find the value of x and y. X और वाई का वैल्यू फाइंड आउट करना है, जिसमें ए बी जो है वह पैरेलल दिया हुआ है, ए बी जो है वह पैरेलल है आपका सी डी का, और जिसमें यह देख रहे हैं फ्रेंड कि यहाँ पर जो है ए, ए, एंगल, अगर ये ट्रांसफर लाइन है ये 50 डिग्री दिया हुआ है और यह एंगल यहाँ पर x है, आपको ये x और y का वैल्यू यहाँ 30 डिग्री है। तो क्वेश्चन नंबर 1 का सोल्यूशन फ्रेंड यहाँ देखेंगे आप सब हमारे प्रिय छात्र कि ए बी जो है वो पैरेलल है, ए बी पैरेलल है सी डी का, ठीक है। देखिए यहाँ मैं फिगर भी ड्रॉ करते रहा हूँ ताकि आप लोग को अच्छी तरह से समझ में बात आए। एक ट्रांसफर लाइन है, यहाँ एंगल आपका 50 डिग्री दिया हुआ है, ये x दिया हुआ है, ये वैल्यू 130 डिग्री है, ये वैल्यू आपको y है। यही x और y को निकालना है। आप ये जो देख रहे हैं L जो है एक ट्रांसफर लाइन है, इसका मतलब है L is transversal line, और आप ट्रांसवर्सल लाइन है या स्ट्रेट लाइन पे आप जानते हैं एंगल कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो हम लोग क्या करेंगे, angle 50 plus x, angle 50 plus x equal to 130 degree होगा ना। ये एंगल और ये एंगल को जोड़ेंगे तो वह एक स्ट्रेट लाइन मिल जाएगा, तो 130। तो x का वैल्यू निकालेंगे, 130 में 50 माइनस कीजिएगा, सॉरी 180, सॉरी सॉरी 180 में अगर 50 माइनस करेंगे तो 130 डिग्री मिलेगा, मिलेगा फ्रेंड्स। अब आगे आप देख रहे हैं कि जब ए बी पैरेलल है सी डी का, ए बी पैरेलल है सी डी का, ये आपका क्वेश्चन में भी गिवन है और आप देखिए गिवन है ना, वो तो हमको देखना होगा। तो ए बी आप भी पैरेलल है, तो अगर यह देखा जाए, एक चीज़ और भी कर सकते हैं कि यह एंगल और यह एंगल आपस में बराबर होगा, एंगल x जो होगा एंगल y के बराबर होगा। इसके पीछे क्या रीज़न है, क्यों बराबर होगा एंगल, तो आप पैरेलल लाइन का प्रॉपर्टीज आप जानते हैं, आप वर्टिकल अपोजिट एंगल इक्वल है अल्टरनेट वर्टिकल अपोजिट, यानी अल्टरनेट वर्टिकल अपोजिट एंगल, है ना, या फिर वर्टिकल अपोजिट एंगल या अल्टरनेट इंटीरियर एंगल भी आपस में, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल ही लिखिए, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल आपस में बराबर है। तो एंगल x का जो वैल्यू है वो एंगल y का वैल्यू होगा। एंगल y का वैल्यू आपका 130 डिग्री दिया हुआ है, तो निकल गया क्योंकि x का वैल्यू 130 है, तो x का वैल्यू भी 130 डिग्री और एंगल y का भी वैल्यू आपने निकाला 130 डिग्री, तो यह एंगल ये एंगल आपस में बराबर है। तो now we can say that, we can say that A B line is parallel to C D. Proof हो गया ये क्वेश्चन।